दोस्तों यहाँ पर अगर एक ब्रॉडबैंड कनेक्शन की या फिर दोस्तों एक फाइबर कनेक्शन की बात की जाए तो ये हमें दोस्तों जो है एक प्रीपेड कनेक्शन से भी सस्ता पड़ता है। तो आज की डेट में दोस्तों यहाँ पर ब्रॉडबैंड कनेक्शन और फाइबर कनेक्शन इन दोनों का बहुत ज़्यादा कंपटीशन है एज कंपेयर यहाँ पे prepaid connection and postpaid connection. दोस्तों अगर आपके घर के अंदर जो है ज़्यादा फैमिली मेंबर है, लाइक आपके घर में जो है पाँच से छः मेंबर है, तो अगर दोस्तों आप उनको इंडिविजुअली को एक नंबर देते हैं, लाइक प्रीपेड कनेक्शन देते हो, तो इंडिविजुअली उनका वन बाय वन आपको रिचार्ज कराना पड़ता है। और आज की डेट में जियो airtel का जो रिचार्ज है, वीआई के जो रिचार्जेस है वो साढ़े तीन सौ से स्टार्ट होते हैं, जिसके अंदर दोस्तों आपको Unlimited calling मिलती है, सौ एस एम एस पर डे मिल जाते हैं, साथ में दोस्तों आप लोगों को डेटा वगैरह मिलता है। और जो डेटा होता है दोस्तों उसकी एक लिमिट होती है डेढ़ जी बी या फिर दो जी बी दोस्तों। अब यहाँ पे दोस्तों अगर आपके घर के अंदर मल्टीपल मेंबर्स हैं, यानी कि पाँच से छः मेंबर हैं भाई, और आपके उन मेंबर्स में से ज़्यादातर मेंबर जो है भाई वो घर के अंदर रहते हैं, तो नॉर्मल सी बात है भाई अगर घर के अंदर रहते हैं तो उनको calling वगैरह बहुत कम करनी पड़ती है, उनको डेटा यूज़ करना पड़ता है। तो भाई उस केस के अंदर आप जो है फाइबर कनेक्शन यानी कि एक ब्रॉडबैंड कनेक्शन ले सकते हो। और आज की डेट में ब्रॉडबैंड कनेक्शन बहुत ही सस्ते आपको देखने को मिल जाते हैं, चाहे वो जियो का हो या फिर airtel का हो। यहाँ पर दोस्तों सबसे टॉप पर ये दो ही नेटवर्क चलते हैं, जियो एंड airtel. अभी दोस्तों कुछ टाइम पहले जो है यहाँ पर airtel और जियो के अंदर सबसे सस्ते रिचार्ज आए थे जो कि फाइबर कनेक्शन से रिलेटेड थे। एक था दोस्तों यहाँ पर airtel का जो कि था 199 का रिचार्ज, जिसके अंदर दोस्तों आपको 10 Mbps की स्पीड मिल रही थी, आपको यहाँ पर दोस्तों Unlimited data मिल रहा था, Unlimited calling मिल रही थी, बट यहाँ पर सिर्फ आपको सेटअप बॉक्स या फिर कोई चैनल्स वगैरह की फैसिलिटी नहीं मिलती थी। बट यहाँ पे आपको जो स्पीड है वो 10 Mbps की मिलती थी। और मैंने इस प्लान को दोस्तों अपने घर पर इंस्टॉल भी कराया हुआ है और ये प्लान दोस्तों आज भी मेरे घर पर एक्टिव है दोस्तों। इस प्लान के अंदर 10 Mbps की स्पीड बताई जाती है, बट एक्चुअल में जो स्पीड मिलेगी आप लोगों को 15 से 20 Mbps मिल जाती है। तो यानी कि आपका भाई आराम से काम चल जाएगा और आपको चार्जेस ज़्यादा नहीं देने पड़ेंगे। इसके बाद दोस्तों जियो की बात करें तो जियो के अंदर भी ये सेम प्लान लॉन्च हुए थे। पहले यहाँ पर जियो ने ही लॉन्च किया था दोस्तों, फिर उसके बाद airtel ने किया था। अब यहाँ पे जियो के अंदर 198 के नाम से आता था, जिसके अंदर आपको भाई सेम टू सेम बेनिफिट मिलते थे। आपको 10 Mbps की स्पीड मिलती थी, आपको Unlimited data मिलता था एंड साथ में Unlimited calling की फैसिलिटी मिल जाती थी, क्योंकि जो वो सेटअप बॉक्स आपको मिलता था भाई उस, उस राउटर के थ्रू दोस्तों आप एक लैंडलाइन बॉक्स जो है यानी एक लैंडलाइन हैंडसेट जो है उसको कनेक्ट कर सकते थे और उसे आप Unlimited calling कर सकते थे। दोनों के केस के अंदर भाई आपको चैनल्स नहीं मिलते थे, डीटीएच कनेक्शन नहीं मिलता था। बट यहाँ पर दोस्तों जो है इन्होंने कुछ दिन बाद airtel ने 399 का रिचार्ज लॉन्च कर दिया और जियो ने भी दोस्तों जो है 398 का रिचार्ज लॉन्च कर दिया। जियो के अंदर वैसे दो रिचार्ज आ गए थे, जिसके अंदर आपको भाई डीटीएच कनेक्शन भी मिल रहा था, जिसके अंदर ओटीटी कंटेंट भी मिल रहा था। तो जियो के केस के अंदर भाई 198 का रिचार्ज ऐसा था जिसके अंदर आपको कोई डीटीएच कनेक्शन नहीं मिलता था, सिर्फ आपको इंटरनेट और calling की फैसिलिटी मिलती थी। फिर दोस्तों जियो ने जो है 298 का रिचार्ज किया। अगर आप सौ रुपए एक्स्ट्रा दे सकते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पर चैनल्स भी मिल जाएंगे। साढ़े चार सौ के आसपास दोस्तों वहां पे आपको चैनल्स मिल जाते थे, साथ में कुछ ओटीटी ऐप भी मिल जाती थी, पांच से छह ओटीटी ऐप मिल जाती थी और दस Mbps की स्पीड थी, यहाँ पर Unlimited calling भी थी।
इसके बाद दोस्तों इन्होंने दूसरा रिचार्ज भी साथ के साथ ही लॉन्च कर दिया। अगर आप दो सौ रुपये एक्स्ट्रा दोगे, यानी कि आप थ्री नाइन्टी एट रुपीज़ का रिचार्ज कराते हो तो दस Mbps की स्पीड रहेगी, डाटा अनलिमिटेड रहेगा। आपको यहाँ पे दोस्तों जो है साढ़े चार सौ टीवी चैनल मिल रहे थे। साथ में दोस्तों जो ओटीटी आपको कंटेंट मिल रहा था, छः से सात ओटीटी ऐप मिल रही थी पहले, जो 298 का रिचार्ज था, बट अगर आप 398 का रिचार्ज कराते थे तो जो ओटीटी कंटेंट था वो बढ़ गया था, यानी कि वो 12 से 13 ओटीटी ऐप आपको दी जा रही थी। अब यहाँ पे दोस्तों जो 198 का जियो का रिचार्ज था और airtel का 199 का रिचार्ज था, इन तीनों में काफ़ी ज़्यादा भाई कंपटीशन चला और ये काफ़ी ज़्यादा जो प्लान है डिस्ट्रीब्यूट भी किए गए और काफ़ी लोगों ने इनको इंस्टॉल भी कराया। अब यहाँ पे दोस्तों जिनके पास एग्जिस्टिंग है, एग्जिस्ट कर रहे हैं, वो तो इन रिचार्जेस को यूज़ भी कर पा रहे हैं, रिचार्ज भी हो रहे हैं और यूज़ कर पा रहे हैं, जैसे कि मैं आप यहाँ पे यूज़ कर पा रहा हूँ। बट अगर नए पर्सन की बात करें तो नए पर्सन के लिए भाई जो 199 का airtel का रिचार्ज था और 298 और 198 जो जियो के रिचार्जेस थे, ये तीनों प्लान दोस्तों वेबसाइट से डिसकंटिन्यू कर दिए गए थे। ये प्लान लगभग दोस्तों जो है छः महीने सात महीने के आसपास चले मेरे हिसाब से। उसके बाद जो है वेबसाइट से इनको हटा दिया गया था, यानी कि डिसकंटिन्यू कर दिया गया था। बट डिसकंटिन्यू करने के बाद अगर आप कस्टमर को कॉल करके इन प्लान के बारे में पूछते थे तो प्लान तब भी आपको मिल जाता था। बट अब दोस्तों जो है अनफॉर्चुनेटली जो है इन प्लान को टोटली हटा दिया गया है। अब यहाँ पे सिर्फ airtel के पास और जियो के पास दो प्लान ऐसे बचे हुए हैं जिन प्लान के अंदर आपको ये दस एमबीपीएस की स्पीड मिल जाती है, तो वो प्लान आप कंसीडर कर सकते हो और बढ़िया प्लान है दोस्तों, आप लोगों का अच्छे से काम चल जाएगा। airtel के केस के अंदर 399 का रिचार्ज है, जिस, जिसके अंदर दोस्तों आप लोगों को 10 Mbps की स्पीड मिल रही है, साढ़े तीन सौ टीवी चैनल्स मिल रहे हैं, यानी कि आपको डीटीएच कनेक्शन ही मिल जाएगा, डेटा अनलिमिटेड रहेगा, Unlimited calling कर सकते हो, इंस्ट्रूमेंट आपको लेना पड़ता है, लैंडलाइन नंबर आप लोगों को airtel की तरफ से प्रोवाइड कर दिया जाता है, बस आपको हैंडसेट लेना है, राउटर से कनेक्ट करना है और कॉलिंग का मजा लेना है। साथ में जो डीटीएच कनेक्शन मिलेगा उसके अंदर आपको भाई ओटीटी कंटेंट भी कुछ देखने को मिल जाता है, बट ज़्यादा नहीं था, थोड़ा बहुत ही था दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। बट जियो के केस के अंदर दोस्तों यहाँ पे आपको ओटीटी कंटेंट थोड़ा ज़्यादा मिल जाता था। अगर आप जियो का रिचार्ज कराएंगे तो जियो का 398 का रिचार्ज था, जिसके अंदर दोस्तों आपको 10 Mbps की स्पीड मिल रही थी, Unlimited data था, Unlimited calling थी, साथ में जियो जो है ऐप के साथ भी कॉलिंग कर सकते थे। साथ में यहाँ पे जो आपको चैनल्स मिलते थे ये साढ़े चार सौ के आसपास चैनल प्रोवाइड करता था उस टाइम पे दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों आपको 12 से 14 ओटीटी ऐप भी मिल जाती थी। तो जियो के केस के अंदर आपको ओटीटी थोड़ी ज़्यादा मिलती थी और चैनल भी ज़्यादा मिलते थे, बट airtel के अंदर थोड़े चैनल कम मिलते थे और, और ओटीटी भी दोस्तों ना के बराबर ही थी। बट यहाँ पर अब बात करें करंटली कि ये वेबसाइट भी अभी अवेलेबल है या फिर नहीं है, है तो किसका अवेलेबल है, क्या आप इनमें से अभी भी रिचार्ज करा सकते हो या फिर नहीं करा सकते हो। तो चलिए यहाँ पे एक बार आपको लाइव में चेक करके भी दिखा देता हूँ दोस्तों। अब गाइज यहाँ पर हम जो है कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ चुके हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले मैंने airtel का वेबसाइट ओपन कर रखा है और airtel के अंदर ये जो कनेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं जिसकी मैं बात कर रहा था 399 की, तो ये प्लान आता है ब्रॉडबैंड स्टैंड बाय प्लान के नाम से। और यहाँ पर अगर मैं जियो की बात करूँ तो जियो के अंदर दोस्तों ये जो प्लान आपको मिलता है 398 का, ये मिलता है backup plan के नाम से। तो यहाँ पर दोस्तों जो है सबसे पहले airtel की बात कर लेते हैं। अगर आप airtel का 399 का रिचार्ज करवाते हैं तो इसमें आपको जैसे मैंने आपको बताया कि 10 Mbps की स्पीड मिल जाएगी, और इस प्लान को आपको पाँच महीने के लिए एडवांस रिचार्ज करवाना पड़ेगा। इसके अंदर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं फ्री में राउटर मिल रहा है, साथ में एक्सट्रीम बॉक्स मिल रहा है, जिसके थ्रू आपको साढ़े तीन सौ टीवी चैनल्स मिल जाएंगे, साथ में कुछ आपको ऑलरेडी कंटेंट भी देखने को मिल जाता है, बट यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया दोस्तों, क्योंकि इसके अंदर आपको airtel एक्सट्रीम प्ले का एक सब्सक्रिप्शन मिल जाता है जो कि बिल्कुल फ्री होता है। उसके अंदर आपको काफ़ी सारी ओटीटी कंटेंट देखने को मिल जाती है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं टोटल जो है इसका आप लोगों से भाई थ्री थाउजेंड का चार्ज लिया जाएगा, यानी कि अगर आप three ninety nine plus GST करते हो तो चार सौ सत्तर रुपये का बिल आपका पर मंथ बनता है। तो उसको पाँच महीने से आप मल्टीप्लाई कर लेना, साथ में आपसे साथ में दोस्तों आप लोगों से यहाँ पे five hundred one time installation charge लिया जाता है। तो इस वाले केस के अंदर दोस्तों आपको चार्ज देना ही पड़ता है, ये कोई इंस्टॉलेशन फ्री नहीं है और ये बिल्कुल नए कस्टमर के लिए है। अगर आपके पास कोई एग्जिस्टिंग प्लान चल रहा है तो वो पर्सन दोस्तों इस प्लान को नहीं ले सकता। तो ये चीज़ दोस्तों यहाँ पर मैंने जो है जज करी है, क्योंकि मैंने कंडीशन वगैरह पता करी है कस्टमर केयर से कॉल करके, तो वो कहता है कि ये सिर्फ न्यू कस्टमर के लिए दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों साथ के साथ ही बात करें जियो वाले प्लान की, तो जियो का जो थ्री नाइन्टी एट का प्लान है इसको भी आप सेम टू सेम पाँच महीने के लिए भाई रिचार्ज करवा सकते हैं। यानी कि आप इसको पहली बार तो पाँच महीने का रिचार्ज आपको कराना ही पड़ेगा, उसके बाद आप इसको मंथली रिचार्ज करा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इस प्लान की उन्नीस सौ नब्बे प्लस अठारह परसेंट जीएसटी करते हो तो दोस्तों आपको टोटल जो खर्चा आएगा, तो यहाँ पे मैं आपको कैलकुलेट करके भी दिखा देता हूँ दोस्तों लाइव आप लोगों के सामने, ठीक है। यहाँ पे मैं कैलकुलेटर ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने जो है three nine eight and multiply पाँच कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं उन्नीस सौ नब्बे बनता है। अगर इसके ऊपर हम अट्ठारह परसेंट जी एस टी यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो कॉस्ट निकल के आती है तीन सौ अट्ठावन की आती है, प्लस इसके अंदर हम कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर उन्नीस सौ नब्बे, तो ये टोटल कॉस्ट बन गई दोस्तों तेईस सौ अड़तालीस रुपये की। प्लस दोस्तों इसके अंदर आपको जैसे कि airtel के अंदर फाइव हंड्रेड चार्ज लिए जा रहे हैं तो फाइव हंड्रेड चार्जेस आपको यहाँ से भी देने पड़ते हैं। तो अगर आप जियो का कनेक्शन लेते हैं तो आपको जियो के अंदर पहली बारी में दोस्तों जो है अट्ठाईस सौ अड़तालीस रुपये के आसपास जो है खर्चा आ जाता है फॉर फाइव मंथ दोस्तों, ठीक है। तो ये पाँच महीने का प्लान आपको मिल जाता है। अगर airtel के अंदर बात करें तो airtel का जो खर्चा है वो इससे थोड़ा सा ज़्यादा दोस्तों, ठीक है। अगर कैलकुलेशन के हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर जो चार्जेस है वो थोड़े इससे एक रुपया मतलब कि आप मल्टीप्लाई करना पाँच से, ठीक है, तो ज़्यादा हो जाता है। बट उन्होंने airtel उन्होंने यहाँ पे एक सिस्टम बना रखा है भाई कि आप लोगों से राउंड फिगर चार्ज लिए जाएंगे थ्री थाउजेंड। आपका यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये थोड़ा सा एक्स्ट्रा जाता है भाई, ठीक है, लगभग डेढ़ सौ रुपये एक्स्ट्रा जाता है। बाकी दोस्तों दोनों ही प्लान आपको सिमिलर देखने को मिल जाते हैं। प्लान के अंदर बेनिफिट आपको जियो ज़्यादा दे देता है, airtel के अंदर थोड़े से बेनिफिट कम मिलते हैं। बाकी स्पीड और डेटा दोनों के अंदर सेम है दोस्तों। अब ये प्लान दोस्तों आप चाहो तो अभी भी रिचार्ज करवा सकते हैं कस्टमर को कॉल करके। अगर आप जियो के इस बैकअप प्लान को देखना चाहते हो तो पोस्ट पेड के अंदर आपको जाना पड़ेगा, उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा backup plan का। तो backup plan के अंदर ये प्लान आपको देखने को मिल जाता है। तो भाई जिनको ज़रूरत है फाइबर कनेक्शंस की और उनके पास पैसा लिमिटेड सा है, ज़्यादा खर्चा नहीं करना चाहते, घर के अंदर मल्टीपल मेंबर्स हैं, इनके ज़्यादा मेंबर हैं, तो भाई ये जियो का जो थ्री नाइन्टी एट का रिचार्ज है, साथ में airtel का थ्री नाइन्टी नाइन का, इन दोनों ही नेटवर्क के आप ये सस्ते वाले रिचार्ज करवा सकते हो। जियो के अंदर आपको दस Mbps की स्पीड बताई जाएगी तो दोस्तों आपको दस या नौ ही मिलेगी। airtel के अंदर दोस्तों आपको अगर दस Mbps की स्पीड बताई गई है तो भाई मैं गारंटी देता हूँ कि पंद्रह से बीस Mbps की स्पीड ईजिली मिल जाती है। बट कुछ एरिया के अंदर भाई दस बताइए तो दस या ग्यारह मिलेगी, बट मेरे एरिया के अंदर भाई यहाँ पर जो है बीस बीस एमबीपी की स्पीड मेरे को देखने को मिल जाती है। इसका एक लाइव डेमो भी मैं आपको करा दूंगा दोस्तों, ठीक है। बट अभी फिलहाल मैंने कनेक्ट नहीं किया हुआ दोस्तों, ठीक है, उसको पॉज कर रखा है क्योंकि ऑलरेडी आपको पता है कि मेरे पास airtel का फाइव नाइन टेन का प्लान एक्टिव है दोस्तों। तो नेक्स्ट वीडियो में कभी मैं उसकी भी आपको डिटेल में एक बार स्पीड वगैरह चेक करा दूँ दोस्तों, ठीक है। तो गाइज़ ये थी वीडियो। अगर आप लोगों को ये वीडियो या कंटेंट आप लोगों को थोड़ा सा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।